अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे Fish Karahi। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Ingredients आपके स्क्रीन पर हैं। सबसे पहले एक पैन में लेंगे क्वार्टर कप Oil। अब हम इसमें ऐड करेंगे 3 Tablespoon Ginger Garlic का पेस्ट। फ्लेम हमने मीडियम टू हाई ही रखना है। अब हम इसको 30 टू 40 सेकेंड्स भूनेंगे। फिर हम इसमें ऐड करेंगे टोमेटो प्यूरी। मैंने यहाँ 4 अदद बड़े टमाटर लिए हैं और उनका छिलका उतार के उनको ब्लेंड कर लिया है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 Teaspoon कुटी हुई लाल मिर्च, क्वार्टर टीस्पून हल्दी का पाउडर, हस्ब ज़ायका नमक ऐड करेंगे। मैंने यहाँ 1 Teaspoon ऐड किया है। 1 Teaspoon Zeera, हाफ टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, सवा टीस्पून भुना और कुटा धनिया। अब इन तमाम Ingredients को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और इसमें ऐड करेंगे 8 से 9 अदद Karri Patta। मेरे पास ड्राइड Karri Patta था, अगर आपके पास फ्रेश है तो बहुत ही अच्छा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 3 अदद हरी मिर्चें। मसाले को 1 मिनट तक भूनें। अब हम इसमें ऐड करेंगे 700 ग्राम मछली। मैंने यहाँ सामन फ़िश इस्तेमाल की है, आप कोई और सी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कोशिश करें कि जो भी मछली इस्तेमाल करें उसमें कांटे ना हों, क्योंकि अगर आप कांटों वाली मछली लेंगे तो कढ़ाई खाने में मज़ा नहीं आएगा। मछली को हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही पकाना है। थोड़ी थोड़ी देर में चमचा ज़रूर चलाएं ताकि मसाला नीचे ना चिपके। आपने बहुत हल्के हाथ से चमचा चलाना है ताकि मछली टूटे नहीं। अब आप देख सकते हैं कि मछली थोड़ा भुनने पर आई है। हमने इसके अंदर क्वार्टर कप पानी ऐड किया है। मछली का कुकिंग टाइम काफ़ी कम होता है। हमने मछली ऐड करने के बाद इसको तकरीबन 10 से 12 मिनट तक पकाया है। हमने इसे उस वक्त तक पकाना है जब तक कि अच्छी तरह भुन ना जाए। आप देख सकते हैं कि इसका मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है, यानी इसका Oil अलग हो चुका है। अब हम इसको गार्निश करेंगे अदरक और हरा धनिया से और इसका फ्लेम ऑफ कर दें। ये हो गई आपकी Fish Karahi तैयार। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।